masala dosa बनाने की बहुत सारी विधि है। इसे अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीक़ों से बनाया जाता है और ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है। नमस्कार, Kalpana Chaubey recipes में आपका स्वागत है। मैं भी आज sambhar और chatni के साथ masala dosa बना रही हूँ। सबसे पहले डोसा बनाने के लिए चावल और दाल को भिगोना होगा। ये डोसा इडली बनाने वाला चावल है। इसके दाने छोटे छोटे और मोटे मोटे हैं। वज़न में ये 200 ग्राम है और ये भी चावल है, वज़न में ये 100 ग्राम है। ये बॉयल राइस है। बॉयल राइस कोई ज़रूरी नहीं है, इसके जगह पे डोसा इडली वाला चावल ही ले सकते हैं। और ये 100 ग्राम उड़द की दाल है और 25 ग्राम चने की दाल ले रही हूँ, ये भी इसी में डाल देंगे। इन सबको पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे और सात से आठ घंटे के लिए भिगो देंगे। चने की दाल से डोसे में अच्छा कलर आता है। डोसे के बैटर के लिए यही मेज़रमेंट है, तीन हिस्सा चावल और एक हिस्सा दाल। डोसा इडली बनाने के लिए डोसा इडली वाला चावल हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन डोसा इडली बनाने के लिए चावल थोड़ा मोटा वाला हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। चावल मोटा हो और पुराना भी हो, क्योंकि नए चावल से डोसा इडली अच्छे नहीं बनेंगे। दाल को बारीक पीसना है, बिल्कुल बारीक हो गया ये। दाल पीसते समय पानी थोड़ा थोड़ा ही डालना है। दाल को बारीक तो पीसना है लेकिन पतला नहीं करना है, क्योंकि घोल पतला हो जाएगा तो अच्छी तरह से फूलेगा नहीं। अब चावल को भी थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीस लेती हूँ। चावल को भी बारीक ही पीसना है। सब कुछ बनाने के चक्कर में वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है। चावल भी पीस गया है, इसे भी इसी में डाल देती हूँ। अब ये बॉयल राइस है, इसे पीसना है। इसे पीसने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है क्योंकि बॉयल राइस हार्ड होता है। ये भी पीस गया है और इसे भी उसी में डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ठंड का मौसम है तो ये बहुत ज़्यादा नहीं फूलेगा। वैसे तो इसे देखकर लग रहा है कि अभी फूल गया है। इसे 12 से 14 घंटे के लिए ढक देती हूँ। करीब 16 घंटे के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। फूल कर ऊपर तक तो नहीं आया है, लेकिन फिर भी फूल गया है। इसे मिला लेती हूँ अच्छी तरह से। डोसे के लिए जो हम चावल दाल पीसते हैं वो बिल्कुल बारीक पीसना है। चावल भी बारीक पीसना है और दाल भी बारीक पीसना है। बारीक पीसे हुए घोल का डोसा बहुत अच्छा बनता है। अब डोसा बनाने के लिए अलग से एक बर्तन में थोड़ा सा निकाल लेती हूँ और हल्का सा इसमें नमक मिला देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर डोसे के लिए एक परफेक्ट घोल तैयार कर लेंगे। डोसे का घोल पतला रहेगा तो डोसा पतला बनेगा और घोल अगर गाढ़ा होगा तो डोसा भी मोटा बनेगा। डोसा का बैटर तैयार हो गया, अब sambhar बना लेती हूँ। ये साठ ग्राम अरहर की दाल इसे पानी से धोकर कुकर में डाल दी हूँ और इसमें डाल रही हूँ पतले कटे हुए प्याज, टमाटर, लौकी, बीन्स, शिमला मिर्च, गाजर, हरा मटर, कटी हुई हरी मिर्च, कूटा हुआ अदरक, स्वाद के हिसाब से नमक, हल्दी पाउडर, हींग, कसूरी मेथी और sambhar मसाला। इन सबको मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। sambhar को एक बार चेक कर लेती हूँ। सॉफ्ट हो गया है, इसे एक कलछी की सहायता से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे और इसी टाइम पे पानी और इमली का पल्प भी डाल देंगे। sambhar को गाढ़ा या पतला अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए खुला ही पका लेंगे। sambhar तैयार हो गया है, अब इसमें तड़का लगा लेती हूँ और गरम तेल में डाल देंगे जीरा, राई, कढ़ी पत्ते, हींग, सूखी लाल मिर्च और लाल मिर्च पाउडर। अब ये टेस्टी टेस्टी sambhar तैयार हो गया। आलू का मसाला बनाने के लिए गरम तेल में डाल रही हूँ जीरा, राई, हरी मिर्च कटी हुई। अब डाल देंगे हरे मटर। हरे मटर को पहले फ्राई कर लेंगे। मटर फ्राई हो गए, अब पतले कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज को भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। प्याज भी फ्राई हो गया, अब डाल देंगे हींग, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। मसालों को डालते जाएंगे और भूनते जाएंगे। अब डाल देंगे कूटा हुआ अदरक और लहसुन, थोड़ा सा मिक्स मसाला। इन सबको अच्छी तरह से भून लेंगे। अब डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता। अब डाल देंगे बॉयल किए हुए आलू जो मैश करके रखी थी और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। आलू का मसाला तैयार हो गया। अब chatni बना लेती हूँ। chatni बनाने के लिए mungfali को थोड़ा सूखा भून लेती हूँ। इसका छिलका निकाल कर एक जार में डाल देंगे। ये सूखा nariyal है क्रश किया हुआ, इसे पाँच मिनट पानी में भिगो दी थी, इसे भी इसी में डाल देंगे। और इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, जीरा थोड़ा सा, स्वाद के हिसाब से नमक और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता भी डाल दे रही हूँ। chatni बहुत अच्छी पिस गई है, इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। अब chatni में भी तड़का लगा लेंगे। गरम तेल में डाल रही हूँ राई, उड़द की दाल, चने की दाल, कढ़ी पत्ते और सूखी लाल मिर्च। बहुत ही स्वादिष्ट chatni तैयार हो गई। अब डोसा बना लेती हूँ। डोसा बनाने के लिए गरम तवे पे थोड़ा सा देसी घी या तेल डाल देंगे और इसे पोंछ लेंगे। अगर तवा ज़्यादा गर्म हो गया हो तो थोड़ा सा पानी का छींटा डालेंगे और इसे भी पोंछ लेंगे।
अब इस कलछी से तवे पर घोल को डाल रही हूँ और इसे धीरे धीरे कलछी को घुमाते हुए फैला लेंगे। डोसा नॉन स्टिक या लोहे के तवे पे ज़्यादा अच्छा बनता है। डोसा बनाने के लिए तवा का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, न ज़्यादा गर्म और न ज़्यादा ठंडा। डोसे के चारों तरफ किनारे किनारे देसी घी या तेल लगा लेंगे। अब आलू मसाला डोसे पर डाल देती हूँ और अपने मन मुताबिक डोसे का शेप तैयार कर लेंगे। अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।